Hello friends, welcome to UPSC NiTi। आज सेकंड ओपिनियन में हमारा टॉपिक है इंडिया और यूएस के रिलेशन। तो जैसे कि हमने डिसाइड किया था रिसेंटली अल्टरनेटिव डेज पे हम second opinion current analysis section देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि हमने कहा कि आज का जो टॉपिक है हमारा इंडिया यूएस रिलेशन, तो ये हमारे PAPER 2 के लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो आप जानते हैं रिसेंटली हमारे मोदी जी ने यूएस की विजिट की थी और साथ ही साथ अभी वो इसराइल के दौरे पर गए। तो देखिए इसराइल के जो हमारे रिलेशन है उसको 25 साल पूरे होने वाले हैं। तो हो सकता है कि मतलब ऐसे इंडिया और इसराइल इशू डायरेक्टली ऐसे कोई क्वेश्चन पूछने के चांसेस तो कम ही है, लेकिन अगर पूछ लिया जाए तो कैसे पूछ सकते हैं कि चेंज इन सिनारियो में यूएसए, इसराइल और इंडिया इनके रिलेशनशिप, या फिर इंडिया चाइना और यूएसए इनके रिलेशनशिप, इस पे कोई क्वेश्चन जो है वो पूछ लिया जा सकता है। तो हम सबसे पहले इंडिया और यूएस के रिलेशनशिप के बारे में देखेंगे और सब्सिक्वेंट जैसे मतलब कुछ दिनों में हम इंडिया और इसराइल के रिलेशनशिप के बारे में भी देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं यूएसए का जोग्राफिकल लोकेशन। तो ब-, मतलब सभी लोगों को पता है यूएसए कहाँ पे है, लेकिन फिर भी एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ। देखिए ये हमारा नॉर्थ जो अमेरिका है उस यहाँ पे है ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो देखिए सबसे पहली बात जो इसके दोनों नेबर है वो है कनाडा और यहाँ पे है मेक्सिको, ठीक है। तो इसमें ना अगर दुनिया में कौन से दो देश है जिनके साथ जिनकी सबसे ज़्यादा बाउंड्री वो एक दूसरे के साथ शेयर कर, शेयर करते हैं तो वो है यूनाइटेड स्टेट्स और कैम-, कनाडा, ठीक है। और ऐसा क्यों है तो देखिए यहाँ पे कनाडा के साथ यहाँ पे यूएसए बॉर्डर शेयर करता है, ये एक बहुत बड़ी बॉर्डर है। और उसके साथ साथ यहाँ पे ये जो अलास्का का रीजन है ये भी यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर ही आता है, ठीक है। तो इस वजह से यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो कनाडा से दो साइड से बॉर्डर शेयर करता है, अ, साउथ साइड से भी और वेस्ट साइड से भी, ठीक है। और ये जो पार्ट था ना अलास्का का, ये यूएसए ने रशिया से खरीदा था और इसको रिसेंटली 150 साल पूरे हो चुके हैं। कुछ मार्च 1867 में यूएसए ने इसको रशिया से खरीदा था, तो इस वजह से ये भी मतलब रिसेंटली 150 साल इसको हुए, तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिए। यूएसए और कनाडा सबसे बड़ी बॉर्डर जो है वो शेयर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेक्सिको है, मेक्सिको के बाद यहाँ पे क्यूबा है, ठीक है। ये भी रिसेंटली जो हमारे बराक ओबामा सर थे इन्होंने यूएसए के क्यूबा के साथ रिलेशन अच्छी करने की कोशिश की थी, लेकिन अभी देखते हैं उसके मतलब बाद में क्या होता है। तो बाकी जो है यहाँ पे नॉर्थ अटलांटिक ओशियन है, यहाँ पे नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है, और ये जो है हमारे यहाँ पे बेरिंग स्ट्रीट है, जो हमारी यहाँ से इंटरनेशनल डेट लाइन जो है वो यहाँ से पास होती है। ऑलराइट, बाकी जो कुछ फैक्ट्स है आप एटलस में देख लीजिए। तो हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में हम, हमें स्टार्ट करना है प्री इंडिपेंडेंस एरा से, ठीक है। क्या है कि मतलब हम पूरा जो हमारे रिलेशन कैसे थे वो सभी देखने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं प्री इंडिपेंडेंस से। तो देखिए सबसे पहली बात, इंडिया और यूएस जो है वो सबसे पहले largest and the oldest democracy, ठीक है। लार्जेस्ट मतलब क्या, इंडिया, इंडिया लार्जेस्ट डेमोक्रेसी और यूएसए जो है वो ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी। और अगर ये जो कुछ ऐसे छोटे छोटे फैक्ट्स होते हैं ना, अगर इंडिया यूएसए के बीच में कोई क्वेश्चन जो है वो पूछ लिया जाए यूपीएससी द्वारा, तो हम अगर अपने क्वेश्चन का इंट्रो अगर ऐसे करेंगे तो एक अच्छा इमेज जो है वो बनती है, ठीक है। Prominent leaders of the United India's freedom movement had freely had friendly relations with the United States of America which continued well after the independence, ठीक है। मतलब कुछ uh, हमारे जो लीडर्स थे। पहले भी स्वामी विवेकानंद जी, जी थे, वो यूएसए में गए थे नाइन, 1893 में। का, किस लिए गए थे? तो वो योगा और वेदांता, ये जो है हमारे इंपॉर्टेंट पार्ट्स, तो इसको प्रमोट करने के लिए योगा यूएसए गए थे शिकागो में। यहाँ पे हमारा वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन हुआ था, तो यहाँ पे हमारे स्वामी विवेकानंद जी गए थे। साथ ही साथ हमारे जो महात्मा गांधी जी है, इनकी जो अपनी फिलोसॉफी है नॉन वायलेंस की, इसका मार्टिन लूथर किंग जो थे यूएसए के, इन पे एक बहुत ही बड़ा इन्फ्लुएंस था। तो इस वजह से ये जो हमारे रिलेशन थे ना, ये पहले से ही मतलब प्री इंडिपेंडेंस से भी अच्छे थे, लेकिन बाद में कुछ ऐसे रिले-, ब-, ऐसी बातें हो गई कि हमारा जो रिलेशन थे वो यूएसए के साथ प-, क-, कुछ 40-50 सालों तक बहुत ही ज़्यादा अच्छे नहीं थे। उस समय क्या एक बात हो गई थी, तो देखिए यूएसए ने ना, अ, एक पाकिस्तान को अपने CENTO, that is central treaty organisation का एक एली बना लिया था, ठीक है। तो इस और इसी समय हुआ क्या था कि इंडिया जो था वो रशिया दैट इज यूएसएसआर के ज़्यादा करीब जा रहा था, ठीक है। यूएसएसआर कहना है क्योंकि तब यूएसएसआर था, तो यूएसएसआर यूएसएसआर के ज़्यादा करीब जा रहा था। India cultivated strategic and military relations with the Soviet Union to counter the US Pak ties, ठीक है। इसको काउंटर करने के लिए हमने यूएसएसआर के साथ ज़्यादा अच्छे रिलेशन बना लिए थे। और साथ ही साथ 1961 में हमने नाम that is non alignment movement जो थी, इसके हम फाउंडिंग मेंबर बन गए थे, ठीक है। इंडिया, इंडिया था, साथ ही साथ Indonesia, Egypt, Yugoslavia and Ghana, ऐसे आई आई ई वाई जी, ये ऐसे पांच मेंबर जो थे ये इसके नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के स-, मतलब फाउंडिंग मेंबर थे, ठीक है। तो ये क्यों हमने नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट स्टार्ट कर दी थी, तो जो कोई कोल्ड, कोल्ड वॉर एरिया, एरा जो था ना उस समय, दैट इज यूएसए और, अ, China, USA and Russia, USSR के बीच में एक कोल्ड वॉर चल रहा था। मतलब कैसे हम एक दूसरे को मतलब, अ, नीचा दिखा सकते हैं या फिर हम एक कैसे एक दूसरे के ज़्यादा हम तरक्की कर रहे हैं ये दिखा सकते हैं। इसके इस, अ, रिज-, इसको मतलब कोल्ड वॉर ऐसे बेसिकली एक लेमन टर्म्स में कहा जाए तो ये चल रहा था। तो इस समय हमने मतलब हम किसी भी ग्रुप में जाने वाले नहीं है ये दिखाने के लिए हमने नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो था वो स्टार्ट कर दिया था, हमारे नेहरू जी थे तब। लेकिन, अ, फिर भी एक हमारे जो अगर जो रिलेशन जो ज़्यादा अच्छे थे, अ, वो यूएस के मुता-, अ, मुकाबले यूएसएसआर के साथ ज़्यादा अच्छे थे, ठीक है। तो इस वजह से, अ, उस समय में यूएसए जो था वो हमसे दूरी बनाए हुए था और पाकिस्तान को उसने ज़्यादा करीब कर लिया था। और पोस्ट कोल्ड वॉर के बाद क्या हुआ, नाइनटीन नाइंटीज़ में हमने ऐसे डिसाइड कर लिया कि इंडिया की फॉरेन पॉलिसी जो, जो होगी वो होगी यूनिपोलर वर्ल्ड की, ठीक है। मतलब हम जो है वो मतलब सभी के साथ एक इक्वल बर्ताव करेंगे and develop a closer ties with United States, ठीक है। तो जैसे जैसे समय मतलब आगे बीतता गया हमने यूनाइटेड स्टेट के साथ भी अच्छे रिलेशन जो थे वो स्टार्ट कर दिए थे। लेकिन उस समय क्या हुआ, अटल बिहारी वाजपेयी सर जो हमारे सर थे उन्होंने पोखरण में अपनी, अ, न्यूक्लियर वेपन की टेस्ट कर दी थी और इस टेस्ट की, अ, इस टेस्ट की वजह से हुआ क्या था, यूनाइ-, जो हमारा अमेरिका है उसने हमारे ये इस टेस्टिंग को कंडेम किया था और उन्होंने प्रयास किया था कि एक सैंक्शन जो थे वो हमारे खिलाफ लगाया जाए। तो इसी वजह से यूनाइटेड यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल ने एक रेजोल्यूशन पास किया था इस टेस्ट को, हमारे पोखरण टेस्ट को कंडेम करने के लिए। और इसके बाद हमारे, अ, हमारे ऊपर जो थे इकोनॉमिक सैंक्शन जो थे वो प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन द्वारा लगाए गए थे, including cutting of the military and economic aids, freezing loans by American banks to state owned Indian companies. देख लीजिए क्या क्या है और सभी बातें इसमें। Prohibiting loans to the Indian government for all except food purchases, prohibiting American aerospace technology and uranium export to India, and requiring the US to oppose all the loan request by India To the international lending agencies, ठीक है। तो एक, मतलब एक इकोनॉमिक सैंक्शन हमारे पूरी तरह लगने की वजह से इतने सभी बातें जो थी वो हो गई थी। लेकिन हुआ क्या था कि जापान को छोड़ के बाकी जो कोई, कोई भी देश थे ना, उन्होंने यूएसए का साथ इसमें नहीं दिया था, ठीक है। ये बात यहाँ पे याद रखिए, only Japan join the US in imposing the direct sanctions while the most other nations continue to trade with India. और ऐसा क्यों हुआ? तो ऑब्वियस बात है कि इंडिया जो है ना वो बहुत ही बड़ी इकोनॉमी, मतलब इकोनॉमी बड़ी नहीं, फिर भी एक कंसिडरेबली बड़ी है, लेकिन यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो एक बहुत बड़ा मार्केट था। इस वजह से बाकी देशों ने हमारे साथ जो रिलेशन थे वो अच्छे मेंटेन किए थे। इसी वजह से however this sanctions proved ineffective and were soon lifted. India was experiencing a strong economic rise and its trade with the US only constituted a small portion of its GDP. Afterward, the Clinton administration and Prime Minister Atal Bihari Vajpayee exchanged representatives to help the rebuild the nation. ठीक है, तो मतलब बाद में ये nineteen eighty nine, nineteen ninety eight में ये हमारे ऊपर सैंक्शन लगाए थे, लगाए गए थे, लेकिन थोड़े ही दिनों में दैट इज मार्च 2000 में प्रेसिडेंट जो थे उस समय के बिल क्लिंटन, इन्होंने इंडिया का दौरा किया था। और मतलब ये सीधी सीधी बात है कि मतलब अगर ये हम हमारे यहाँ पे आते हैं तो हमसे एक अच्छे रिलेशन जो थे वो बनाना चाहते हैं। तो जो अमेरिका ने हमें हमारे ऊपर सैंक्शन, इकोनॉमिक सैंक्शन लगा दिए थे, वो अभी हमारे साथ मतलब एक अच्छे रिलेशन बनाने की स्टार्ट जो था वो करना चाहता है, ठीक है। तो इसी समय 2000 में जो ये आए थे तब undertaking bilateral and economic discussions इन्होंने इस, आ, हमारे वाजपेयी जी के साथ किए थे। During this visit India US science and technology forum was establish, ठीक है। तो देखिए जब हमारा नाइनटीन नाइन्टीज़ में हम थे ना, तो हम चाहते थे कि जो हमारा क्रायोजेनिक इंजन जो था वो रशिया हमें कुछ इसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला था, लेकिन यूएसए ने रशिया पे उस समय जो इसका डिसइंटीग्रेशन होने के हो गया था तो इस पर उस पर प्रेशर डाला और ये जो टेक्नोलॉजी थी इसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की थी। बाद में हमने वो रिसेंटली उसको डेवलप कर दिया था। लेकिन देखिए जो एक देश जो हमें साइंस टेक्नोलॉजी रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन देने के लिए दूसरे पे मतलब प्रेशर कर रहा था, वही देश हमारे साथ अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए एक फोरम जो था इसने एस्टेब्लिश किया था। तो ये एक बहुत बड़ी बात थी उस समय के लिए। आफ्टर द दिसंबर 2004 सुनामी, यूएस ने जो यूएस की जो नेवीज थी इसने भी हमारे साथ कोऑपरेशन किया और जो कोई सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जो चलाया गया था उसके साथ भी हमें बहुत बड़ा, बहुत बड़ी हेल्प की थी। आप जानते होंगे 2004 में एक बहुत ही भारी मात्रा में हमारे यहाँ पे सुनामी आई थी, तो इसमें यूएसए ने अच्छे से हमारी मदद की थी। साथ ही साथ 2005 में आप जानते हैं हमारा 1 2 3 न्यूक्लियर एग्रीमेंट हुआ था, उसके साथ ही यूनाइटेड स्टेट्स ने और इंडिया ने एक साइन किया था 10 ईयर का डिफेंस फ्रेमवर्क एग्रीमेंट, ठीक है, defence framework agreement with the goal to expanding the bilateral security cooperation. और इसके साथ साथ इन 2010, uh, 2010, जो उस समय के यूएसए के प्रेसिडेंट थे बराक ओबामा सर, इन्होंने हमारे यहाँ पे मतलब पहली बार आए थे और उन्होंने हमारी जो यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल जो हम उसके अभी मेंबर बनना चाहते हैं, परमानेंट सीट जो है वो पाना चाहते हैं, इसके लिए अपनी मतलब एक उन्होंने कहा था कि हम इसमें इंडिया की सहायता करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट हुआ था बेसिकली हमारा यूएनएससी के लिए हमें जो परमानेंट सीट जो चाहिए वो मिलने के लिए सबसे पहले अमेरिका ने हमें यहाँ पे मदद करने के बारे में कहा था, ठीक है। तो अभी देखते हैं हम 2014 से प्रेजेंट तक, ठीक है। तो इस समय में यूएसए के जो प्रेसिडेंट है वो बराक ओबामा सर है, मतलब 2014 में। तो at present India and US share the extensive and expanding cultural, strategic, military and economic relationship. और उस समय मतलब 2015 में जब हमारा 66 रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन होने वाला था तब जो हमारे बराक ओबामा सर है ये ऐसे पहले यूएस प्रेसिडेंट बने थे जो हमारे यहाँ पे एज ए चीफ गेस्ट आए हुए थे। आप जानते होंगे इसके बारे में भी। India and the US held the first ever bilateral dialogue on the UN and military issues in the spirit of Delhi declaration of friendship. ठीक है, ये बात इंपॉर्टेंट है, इसको आप अगर चाहे तो आप कोट कर सकते हो कभी आंसर्स में। Delhi declaration friendship that strengthens and expand the two countries relation as as part of the post 2015 development agenda. ठीक है, 2015 के बाद जो कोई हमारा यूएसए और इंडिया के बीच में डेवलपमेंट एजेंडा होने वाला है, इसके लिए था ये दिल्ली डिक्लेरेशन फ्रेंडशिप। ठीक है, तो इसके बाद अभी जो आ, मतलब उस समय हमारे यहाँ पे बराक ओबामा सर आए थे, तो इस वजह से ये नरेंद्र मोदी जी का जो कुछ ट्वीट था वो मैं यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। तो ये हो गया हमारा आ, अब तक का, मतलब जैसे हमारी एक मूवीज़ में होता है ना फ्लैशबैक, तो ये सभी अभी, अभी तक का हमारा फ्लैशबैक हो गया। अभी हमें मतलब अभी अपने हीरो को बद-, जो कुछ बाकी कंटिन्यू स्टोरी करनी है तो वो देखते हैं। अभी मोदी जी जो थे वो इसी हीरो हमारे वो गए थे अभी रिसेंटली अमेरिका की विजिट पे। On June 26 prime minister Narendra Modi visited US and meet president Donald Trump. तो ये रिसेंटली हुआ था। अभी इसमें क्या क्या बातें हुई और हमें हमारे जो रिलेशन है वो किस मतलब यूपीएससी के बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट बात है वो हमें देखना है। These becomes the key milestones and the measures of the speed and advancement and the path of the closer US India relationship. तो ऐसे कौन कौन से जो स्टेप्स थे जो माइलस्टोन बन गए तो वो हम देख, वो हमें देखना है। तो देखिए सबसे पहले कौन से बायलैटरल ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट, साथ ही साथ cooperation on the global security matters. Next क्या है, matters of the global governance. Next is joint manufacturing through technology sharing agreements. ठीक है, तो ये कुछ बातें हैं जो हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हम इसको अभी वन बाय वन देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए बायलैटरल ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट। तो देखिए सबसे पहले बात क्या है ना कि यूएसए और इंडिया का रिलेशन तो अच्छा है, लेकिन क्या है यूएसए जो है फिर भी हमारा सिक्स्थ लार्जेस्ट सोर्स है एफडीआई का, और ये मतलब यूएसए जितना बड़ा है उसके कंसिडर करते हुए ये सिक्स्थ मतलब बहुत फिर भी पीछे है वो। और साथ ही साथ यूएसए और इंडिया का जो ट्रेड डेफिसिट है ना वो इंडिया के पक्ष में, इंडिया के फेवर में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसी वजह से ज़्यादा नोट्स दिखाए गए और यहाँ पे कुछ मतलब हमारे चिल्लर दिखाए गए। तो देख लीजिए यूएसए जो है ना हमारा हमें 22 बिलियन डॉलर्स के लिए एक्सपोर्ट करता है, लेकिन हम जो है वो बहुत ही मतलब लगभग डबल से भी ज़्यादा इसको यूएसए को एक्सपोर्ट करते हैं। और जैसे कि अभी डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ये जो है इस बायलैटरल ट्रेड के बारे में मतलब एक नॉर्मल लाने के लिए प्रयास करने वाला है, ठीक है। तो ये भी एक हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसके बारे में, ये जो है अभी ट्रेड बैलेंस ये इसके बारे में देख लीजिए, ठीक है। तो यूएसए और इंडिया के बीच में जो ट्रेड है वो हमारे बारे में सरप्लस है। नेक्स्ट देखते हैं अब हमारा US firm will lead the partnership in developing Allahabad, Ajmer and Visakhapatnam as smart cities, ठीक है। तो यूएस की जो फर्म्स है वो हमारे यहाँ पे इलाहाबाद, अजमेर और विशाखापट्टनम ये जो तीन जो है ये सिटीज को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए कोशिश करने वाली है। साथ ही साथ USAID that is United States Agency for International Development, ये जो है it will serve as a knowledge partner for the urban India, that is ये किसके लिए हमारे नॉलेज पार्टनर बनने वाला है, वॉश। वॉश में क्या होता है, water sanitation and hygiene, water sanitation and hygiene alliance with the help to leverage the business and civil society, Gates Foundation, To facilitate the access of clean water, hygiene and sanitation in 500 Indian cities, ठीक है। तो आप इसके बारे में जानते होंगे, वॉश जो है हमने एक प्रोग्राम चलाया हुआ है, ये चलाया हुआ है वाटर सैनिटेशन एंड हाइजीन। इसमें हमें मतलब सैनिटेशन पे कैसे ज़्यादा ध्यान देना है इसके बारे में ये प्रोग्राम था। तो ये भी हमारे बायलैटरल इन्वेस्टमेंट की कंडीशन में आता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अब हमारा cooperation on the global security matters. तो देखिए ग्लोबल सिक्योरिटी जो है वो दोनों देशों के लिए बहुत ही ज़्यादा एक मेजर इशू है, मतलब इंडिया के लिए भी और यूएसए के लिए भी। मतलब पहले एक ऐसी बात थी कि यूएसए इसको इसको ज़्यादा तवज्जो नहीं देता था हमारे कंसिडरेशन में, लेकिन बाद में दैट इज 2001 के जो ट्विन टावर एक्सीडेंट जो हो गया था टेररिस्ट अटैक के बाद यूएसए ने भी इसको एक मेजर इशू ऐसे कंसिडर कर लिया, which nowadays common between the both cities. Global security matters includes terrorism, different types of deterrence and balancing of the power, ठीक है। तो बैलेंसिंग ऑफ द पावर मतलब कैसे कि चाइना का इमरजेंस अभी बहुत ज़्यादा अच्छे स्पीड से हो रहा है, तो यूएसए चाहता है कि इसको काउंटर करने के लिए कोई तो चाहिए, तो पिवोट टू एशिया, इसे इसी पॉलिसी के तहत इंडिया को अभी मदद कर रहा है, तो इसीलिए ये इसी वजह से ये ग्लोबल सिक्योरिटी मैटर्स में इंक्लूड हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, India and US have experience act of terrorism, thus both needs each other equally in this matters. तो जैसे कि हमने अभी देखा कि देखिए यूएसए में भी 2001 में टेररिस्ट अटैक हो गया था, एक बहुत ही बड़ा टेररिस्ट अटैक हुआ था ओसामा बिन लादेन द्वारा, तो ये एक हो गया। और इंडिया में तो टेररिस्ट अटैक बहुत ही ज़्यादा होते थे, हमने पहले से मतलब 1996 में यूएन में CCIT that is convention on the comprehensive convention on the international terrorism के लिए प्रयास किया था, लेकिन उस समय ना मतलब नाइन्टीज़ के दौर में यूएसए वगैरह जो यूरोपीय जो बाकी देश है वो कहते थे कि ये आपकी लॉ एंड ऑर्डर की समस्या है, मतलब इंडिया में जो कोई भी टेररिस्ट अटैक होते हैं ना ये आपकी लॉ एंड ऑर्डर की समस्या है, ये आप हमें मत बताइए। लेकिन अभी जब मतलब जैसे अभी आईसिस का या फिर अमेरिका में ये जब बहुत ही भारी मात्रा में ये सब चीज़ें होने लगी है, तो यूएसए और बाकी देश जो है वो भी हम मतलब अभी हमारे साथ प्रयास कर रहे हैं कि सीसीआईटी जो है comprehensive convention on international terrorism, इस पर मतलब हम हमारे अभी साथ दे रहे हैं, तो ये भी हमारे ग्लोबल सिक्योरिटी के बारे में आता है। नेक्स्ट देखते हैं अब, US needs a stronger partner in Asia to counter the spread of China in the South China Sea. Currently India is the only country on whom US can rely, ठीक है। तो ये बात आप जानते हैं कि चाइना का जैसा इमरजेंस हो रहा है तो यूएस चाहता है कि इसको काउंटर करना है, लेकिन क्या है कि इस, अगर इसको काउंटर करना है तो एशिया में कोई तो बड़ी जो एक देश है जिसको हमें यूएसए को पावर करना पड़ेगा, मतलब साथ देनी पड़ेगी। तो वो कौन है? तो वो ऑब्वियसली जापान तो इतना मतलब है बड़ा, लेकिन फिर भी वो चाइना के साथ कंपीट नहीं कर सकता जितनी उसकी टेरिटरी वगैरह ये देख के। तो इसीलिए यूएसए जो है वो अभी मतलब जापान को भी साथ दे रहा है और उसके साथ साथ इंडिया जो है इसको भी साथ दे रहा है। तो इसी वजह से ये एक मतलब यूएसए और चाइना इंडिया के रिलेशन अच्छे होने की रीजन ये भी एक बात है। On the other hand India also need US to counter the Pakistan promoted terrorism in Asia by making them remarkably isolated, ठीक है। मतलब पाकिस्तान को अगर आइसोलेट करना है तो हमारे हमें क्या चाहिए कि यूएस की ज़्यादा से ज़्यादा साथ चाहिए। लेकिन हो एक बात ऐसी भी हो सकती है देखिए कि अगर आ, मतलब आ, क्या है ना, तो एक बार यूएसए और इंडिया के रिलेशन अच्छे हो रहे हैं, लेकिन फिर भी यूएसए जो है वो पाकिस्तान को जो उसकी हेल्प जो है करता रह, करता रहता है, लेकिन फिर भी अगर ये ऐसा नहीं करेगा यूएस तो क्या होगा कि पाकिस्तान जो है ना वो पूरी तरह से चाइना के पक्ष में हो जाएगा और ये भी हमारे लिए कुछ मतलब थोड़ी सी एक निगेटिव बात हो सकती है। देखते हैं उसके इस पर भी क्या होता है आगे। Next is cooperation on the global security matters, उसमें और भी क्या बातें हैं वो हम देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या है, मलाबार एक्सरसाइज। मलाबार एक्सरसाइज जो है ना वो हमारे यहाँ पे मतलब ट्राई ट्राइलैटरल नेवल एक्सरसाइज है, ठीक है। ट्राइलैटरल नेवल एक्सरसाइज, ट्राइलैटरल है तो इसमें कौन कौन से देश आते हैं, सबसे पहले यूएसए, जापान एंड इंडिया, ठीक है। जापान जो था वो पहले इसमें नहीं, इसका मेंबर नहीं था, ये जो हमारी ट्राइलैटरल नेवल एक्सरसाइज है उसका, ये रिसेंटली 2015 में इसका मेंबर बना है। Originally a bilateral exercise between India and United States include diverse activities ranging from the fighter combat operations from aircraft carriers through maritime interdiction operation exercise. Alright, तो ये हो गया मलाबार एक्सरसाइज के बारे में। और ये ऐसी एक्सरसाइज जो होती है ना वो हमारे मतलब नेवल फोर्सेस के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है। क्यों? क्योंकि इससे जो कोई स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स जो होती है ना, मतलब कैसे हेल्प करनी है दूसरे को या फिर बाकी जो कोई ऐसी सिनेरियो में क्या क्या कर सकते हैं, ये जो बेस्ट प्रैक्टिसेस होती है दो तीन देशों की वो एक, मतलब एक साथ शेयर होने की वजह से एक अच्छा हेल्प हो सकती है, ठीक है। Next is matters of the global governance, ठीक है। तो देखिए ये जो बातें हैं ये अभी के लिए हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कंसिडरिंग यूएसए के मुकाबले, क्योंकि यूएसए इसमें से बहुत सी मेंबर ग्रुप्स का पार्ट है। देखिए इसमें है ना हम जो है एक ग्लोबल लेवल पे एक अपनी मतलब एक लीडरशिप करना चाहते हैं, तो इसीलिए हमें जो है ना इस ग्लोबल गवर्नेंस पार्ट में पार्टिसिपेट होना है। तो इसी वजह से हम N S G that is nuclear surprise group का मेंबर होना चाहते हैं, एमटीसीआर का हम रिसेंटली मेंबर हो चुके हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का हम चाहते हैं कि जो पूरा रिस्ट्रक्चरिंग हो, अभी जो इसमें सिर्फ पांच ही देश है, फ्रांस है, यूएसए है, देन रशिया है, उसके बाद यूके है और साथ ही साथ चाइना है। ये जो पांच देश है अभी यही सिर्फ इस, इसके परमानेंट मेंबर्स है और दस जो होते हैं वो मतलब चेंज होते रहते हैं, ऐसे फिफ्टीन मेंबर्स है इसके। लेकिन इस इंडिया चाहता है बिग जे इन तीन चार देशों के साथ मिलकर, that is Brazil, India, Japan and Germany, इन चार देशों के साथ मिलकर हम चाहते हैं कि ये यूएनएससी का मतलब इसमें रिस्ट्रक्चरिंग हो, तो ये भी एक बात है। साथ ही साथ Wassenaar agreement and Australia group, इसमें हम मेंबर जो है वो बनना चाहते हैं और यूएसए ने हमारे इन सभी इस सभी के मेंबरशिप बनने के लिए जो हामी भर दी, मतलब हमारे साथ वो देना चाहता है। देखिए ये अभी मतलब मैं चाहता तो इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दे सकता था, लेकिन हमें हमें यूएसए और इंडिया के रिलेशनशिप पे फोकस करना है, इसलिए बस यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो यहाँ पे बता दिए। नेक्स्ट देखते हैं अब हमारा matters of the global governance के बारे में जो कुछ था वो, we can say that US have faith and trust for trust for India and its soft power. तो सॉफ्ट पावर जो होती है मतलब हमारे यहाँ पे जैसे बॉलीवुड की जो मूवीज है वो बाकी देशों में बहुत अच्छी चलती है, साथ ही साथ हमारी जो एक अभी रिसेंटली योगा डे हम सेलिब्रेट करना वो स्टार्ट हो गया, तो ये जो हमारी पावर है सॉफ्ट पावर कहते हैं इसको, तो इसमें यूएसए को भी फेथ है, तो इसी वजह से ये, ये एक अच्छी ट्रस्ट होने की वजह से यूएसए भी हमारा साथ दे रहा है। Also India and US have maintain their relation by supportive manner, ठीक है, इन दोनों ने अपने रिलेशन जो है वो सपोर्टिव मैनर में कंटिन्यू की है। This is nothing but the success of India's growing influence, India as a whole, India's trustworthiness, ठीक है। ये जो है सभी बातें ये किसकी सक्सेस है, तो हमारी एक ग्रो इन्फ्लुएंस जो हमारा पूरी दुनिया पे बढ़ रहा है इस बात की, साथ ही साथ इंडिया का एज अ होल मतलब एक यूनिट यूनाइटी ऑफ हमारी जो है इसकी ट्रस्टवर्दीनेस जो है इसकी एक हमारी सक्सेस है। India currently has a world's second largest population and is world's largest liberal democracy, ठीक है। हम जो है वो दुनिया की सबसे बड़ी लिबरल डेमोक्रेसी, क्योंकि चाइना में तो डेमोक्रेसी नहीं है, इस वजह से ये एक बात हो गई। Next is currently India maintains the world's third largest active arm force after the United States of America and China, ठीक है। तो हमारी जो है आर्मी वो थर्ड लार्जेस्ट है। नेक्स्ट जो है हमारा part, some recent developments about India and US relationships, ठीक है। तो रिसेंटली आप जानते हैं पिछले साल अगस्त 2016 में LEMOA that is logistic logistic exchange memorandum of agreement, ये जो था वो साइन हो गया था। साथ ही साथ एच वन बी वीजा जो है इसके बारे में इशू चल रहा है। बाकी जो है वो पेरिस क्लाइमेट चेंज, आप जानते हैं जो बराक ओबामा सर थे वो एनवायरमेंट के पे मतलब काफ़ी ध्यान देते थे, लेकिन ये जो हमारे अभी ट्रम्प साहब जो है वो इस पर ज़्यादा कुछ ध्यान देते नहीं है और वो कहते हैं कि पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से भी उन्होंने बैकआउट कर लिया है। नेक्स्ट जो है कि declaring Hizbul Mujahideen leader Salahuddin as a global terrorist. तो ये जो बात है इसमें हम एक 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 देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या है ना कि लिमोआ जो है वो एक है, लेकिन अभी हम स्टार्ट करते हैं एच वन बी वीजा से, ठीक है। तो H one B visa, H one B जो वीजा है वो एक मतलब एक नॉन इमिग्रेंट वीजा है जो यूएस द्वारा दिया जाता है to employ skilled workers from other countries for various fields of occupation for certain period of time, ठीक है। एंड इंडिया जो है मतलब ये जो H one B H one B जो वीजा है ये नॉन इमिग्रेंट वर्कर्स के लिए दिया जाता है ना, लेकिन फिर भी इसका एक मेजर चंक जो है वो ये जो वीजा का सेक्शन है वो इंडिया के लिए मिलता है, ठीक है। इस वजह से India is a biggest beneficiary of this visa mainly in the computer occupation. Recently US have done some changes in that visa pact which is going to affect the Indian skilled workers. मतलब क्या होता है कि जो कोई कंसिडर कीजिए कि पहले एक लगभग मुझे एक फिक्स अमाउंट नहीं आ रही, लेकिन पहले ऐसा कुछ तो था कि सत्तर हज़ार डॉलर जिनकी कमाई है, आमदनी है, उनके लिए ये जो था मतलब ये वीज़ा पहले मिलता था, लेकिन यूएसए ने रिसेंटली इसको जो पैसे जो है ना वो कुछ one lakh thirty thousand dollars इतने कर दिए है। तो इस वजह से मतलब इससे ज़्यादा जिनको क्या आमदनी मिलती है वही लोगों को ये एच वन बी वीज़ा जो है वो दिया जा सकता है, ऐसी ये बात चेंजेस जो है वो इसमें कर दी है। Next is some provisions are like US companies can not recruit more than fifty percent H one B visa employees, bill encourage companies to hire American workers, give preference to the student of the USA. तो ये सब बातें थी जो एच वन बी वीज़ा के बारे में थी। और ये मतलब मैं अभी यहाँ पे है ना कुछ ना कुछ ऐसे निगेटिव पॉजिटिव जो कोई बात है ये अभी आपको एक साथ बताने वाला हूँ। तो जैसे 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 मतलब एक एक आता है वो हम देखने जा रहे हैं। तो देखिए एच वन बी वीज़ा के बारे में जो अभी पीएम की जहाँ गए थे तो वहाँ पे उनकी डिस्कशन कुछ हुआ नहीं था। बाकी India and USA is the largest, as India is the largest beneficiary, it will affect in terms of the jobs earning and hence its remittances, ठीक है। तो आप जानते होंगे इंडिया जो है ना वो अभी जो जिस देश में सबसे ज्यादा रेमिटेंस आते हैं उसमें टॉप पे है, इंडिया टॉप पे है, चाइना जो है वो इसके बाद में आता है। देखिए चाइना की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, मतलब बा, बाकी देशों में, लेकिन फिर भी चाइना की जो स्किल्ड मैन पावर जो है ना वो इंडिया से कम है इस बाहर के देशों में, ठीक है। इस वजह से जो चाइना के जो रेमिटेंस है वो इंडिया से कम आते हैं। Next is Indian corporates and the H one B visa holders and the Indian service sectors market was very eager about the PM's visit to US which held recently. और ये मतलब चाहते थे कि H one B, H one B visa के बारे में कुछ ना कुछ डिसीजन आए, लेकिन इसमें कोई मतलब एड्रेस जो मतलब इसमें कोई हुआ नहीं है, पता नहीं अभी सामने आएगा कुछ अगर हुआ होगा तो भी। लेकिन क्या है ना कि जैसे पीएम मोदी सर की एक मतलब जो जैसे उनका एक बर्ता जैसे वो है कि वो पहले ना एक, एक अच्छा रिलेशन बनाते हैं और फिर बाद में ऐसी कोई जो डिसीजन होगा तो होप सो कुछ ना कुछ होता मतलब हुआ होगा उसके बारे में डिस्कशन। तो देखते हैं क्या होता है। आगे है अभी हमें पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट, इसके बारे में देखना है। तो देखिए पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ जो मतलब तब मिस्टर ओबामा थे इन्होंने भी इसमें मतलब काफ़ी ध्यान दिया था। उन्होंने कहा, कहा था कि reducing the global green house gas emission by 28 to 26% below 2005 levels by 2025, ठीक है। तो ये चाहते थे कि यूनाइटेड स्टेट जो है वो इतना जो ग्रीन हाउस गैस का इमिशन है वो रिड्यूस करे, लेकिन फिर भी जो अभी जो है डोनाल्ड ट्रंप था वो इस पे मतलब कुछ ध्यान नहीं दे रहे और उन्होंने कहा कि हम पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट से बाहर आने वाले, तो वो तो आ गए हैं, अभी देखते हैं। लेकिन क्या है ना कि वो तो आ गए, लेकिन मतलब आप तो जानते हैं कि यहाँ पे फेडरलिज्म का जो स्ट्रक्चर है यूएसए में वो बहुत ही मतलब बहुत ही अच्छा है। तो अच्छा मतलब क्या कि वहाँ के जो स्टेट्स है वो उनको ज़्यादा अधिकार होने की वजह से अभी बात तो हुई ऐसी कि American states and companies like Apple, Facebook are continue to commit the Paris agreement. मतलब भले ही एज अ पूरा होल अमेरिका उससे बाहर आ गए, लेकिन वहाँ के जो स्टेट्स है, कुछ कुछ स्टेट्स, कुछ कुछ कंपनियां, वो ये मतलब ये प्रयास करने वाली है कि ग्रीन हाउस गैस इमिशन जो है वो कैसे कम हो सके। आ, बाद में also he decided not to wanted to help hundred billion dollars every year to developing countries to cut their emissions. मतलब ये डोनाल्ड ट्रंप चा-, साहब चाहते हैं कि ऐसे कोई हंड्रेड बिलियन डॉलर्स का जो है डेवलपिंग नेशन को करना वो मैं नहीं करना चाहता, ऐसे उन्होंने बता दिया है। नेक्स्ट जो था वो declaring Hizbul Mujahideen leader Salahuddin as a global terrorist. देखिए ये मतलब आ, है ज-, जब हमारे पीएम जाने वाले थे उसके एक दिन जस्ट पहले ये जो हिजबुल मुजाहिदीन के जो कमांडर है सलाउद्दीन, इनको ग्लोबल टेररिस्ट का जो वो मतलब यूएस ने डिक्लेयर कर दिया था। इंडिया ने इसको पहले ही एज अ टेररिस्ट जो था वो डिक्लेयर कर दिया, साथ ही साथ ईयू ने भी इसको डिक्लेयर कर दिया। तो एक जस्ट एक वेलकमिंग स्टेप, पॉजिटिव स्टेप था। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि ये मतलब एक अच्छी भी बात मतलब है, लेकिन फिर भी देखिए ये जो सलाउद्दीन जो है ना वो लगभग 71, 70, 72 कुछ ईयर्स के है, तो इतने सीनियर है, मतलब ये बात तो है अच्छी, लेकिन फिर भी इसमें ज़्यादा ध्यान यूएसए ने अगर कुछ देना चाहिए, सिर्फ इसको मतलब मसूद अजहर की केस में अगर चाहे तो यूएसए जो है वो चाइना पे कुछ प्रेशर जो है वो डाल सकता है। देखिए तो अभी इस पर क्या होता है, it can be a diplomatic decision too. क्यों? क्योंकि because US wanted a greater support in Asia to counter China. तो ये ऐसी इस वजह से भी ये एक मतलब सिर्फ डिप्लोमेटिक डिसीजन हो सकता है, ऐसे भी इसके बारे में कहा जा रहा है। तो बाकी देखते हैं। अभी देखिए क्या है ना कि कुछ जो हमारे रिसेंट जो कोई एडिटोरियल थी इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। क्या है कि ये बहुत ही मतलब मैंने अपने नोटबुक में जो कुछ भी ये डाटा था वो लिख लिया था और यहाँ पे कुछ मैंने अपनी रीजनल लैंग्वेज में भी लिख लिया था मेरी स्टाइल के हिसाब से। तो यहाँ पे मैंने टाइप करने के बजाय मैं सोचता हूँ कि आपको मैं डायरेक्टली बता दूँ, जैसे जैसे आता है कुछ वो आप मतलब थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए जब हमारे पीएम जाने वाले थे तब गार्डियन ड्रोन जो था इसकी भी, इसके लिए भी यूएसए ने हमें मंजूरी दे दी थी। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो भारतीय नौसेना जो है ना उसको हमारे हिंदी महासागर में एक मतलब अच्छी एक जो कुछ सर्विलेंस करने के लिए हेल्प होगी, ठीक है। और इंडिया ऐसा पहला देश नॉन नेटो देश बन गया है जिसको यूएसए ने ये गार्डियन ड्रोन की बिक्री के लिए मतलब हामी भर दी है। नेक्स्ट जो है यूएसए जो है वो आ, इंडिया जो है वो यूएसए का एक सबसे बड़ा रक्षा साथी है, तो ये भी एक हमारे इंपॉर्टेंट बात है। साथ ही साथ यूएसए ने अभी रिसेंटली भी CCIT that is comprehensive convention on international terrorism के लिए यूएसए ने आ, मतलब हमारे सा, साथ देने की बात कही है। लेकिन और एक बात जो है ना कि ट्रंप जो सरकार है वो ईरान से अगेंस्ट है। मतलब जैसे पहले जो था ना कि ओबामा सर जो थे उन्होंने ईरान को मतलब ये पी फाइव प्लस वन कह के कुछ जो उनके साथ अच्छे रिलेशन बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ट्रंप जो है वो बहुत ही मतलब ये, ये जो मुस्लिम कंट्रीज को उन्होंने बैन किया है उसमें ईरान भी आता है। लेकिन इंडिया जो है ना इसका और ईरान के रिलेशन अच्छे हैं। आप तो जानते हैं यहाँ पे चबहार जो पोर्ट है वो भी हम बना रहे हैं, तो इस इस ये जो पॉइंट है उस पर यूएसए को ध्यान मतलब हमें और ध्यान ध्यान देना पड़ेगा कि आने वाले दिनों में ये रिलेशन कैसे होते हैं। साथ ही साथ राइज ऑफ चाइना, तो देखिए कि ये जो है ना इसमें यूएसए और चाइना इस वजह से एक साथ आते हैं, तो साउथ चाइना सी इशू के बारे में हम मतलब यूएसए कुछ इस पे भी फोकस कर सकता है। बाद में और क्या है कि हमारे हमारे और यूएसए के सिमिलर एजेंडा कौन कौन से है, तो देखिए सबसे पहले क्या है वैश्विक आतंकवाद, उसके साथ साथ चीन का बढ़ता हुआ प्रभुत्व, अफगानिस्तान में हमें शांति मिशन प्रस्थापित करना है, इसके लिए भी यूएसए ने मतलब हमारी रिसेंटली एक तारीफ भी की और साथ साथ और भी कोऑपरेशन की मांग की है। उसके साथ साथ वैश्विक अर्थव्यवस्था, इसको भी हमें कैसे आगे मतलब एक रोड मैप जो है इसके बारे में भी कुछ ध्यान देना चाहिए। लेकिन और ऐसी कुछ बातें हैं जिन पे हमें आ, मतलब यूएसए और इंडिया के वो रिलेशन जो है वो सुधारने में काम करना है, उसमें कौन कौन सी बातें आती है। देखिए मिडल ईस्ट पे जो है हमारे मतलब मिडल ईस्ट पे यूएसए जो है वो कुछ आ, अलग व्यू रखता है और हमारे जो व्यूज़ है वो कुछ अलग है, तो हमें इन पे कुछ मतलब एक रिलेशन कोऑर्डिनेशन जो है वो बनाना चाहिए। साथ ही साथ जो हमारे इकोनॉमिक पार्ट में जो है वो हमें ध्यान देना चाहिए, क्योंकि देखिए जो ट्रंप सर है उनका भी अभी यही मोटो है कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, और हमारे यहाँ पे पीएम मोदी सर जो है इनका भी मोटो है कि मेक इन इंडिया। तो ये जो मतलब ये, ये दोनों जो पार्ट है वो एक दूसरे के साथ क्लैश हो सकते हैं। साथ ही साथ बाकी और जो कुछ पार्ट्स है जो मैंने बाकी एडिटोरियल से लिए थे वो भी हम देख लेते हैं। देखिए बराक सर जो थे वो मैंने जैसे कहा कि पहले भी एनवायरनमेंट के बारे में एक अच्छा बर्ताव रखते थे, तो वो एक बात है। लेकिन जैसे अभी हमारा एनवायरनमेंट की जैसी हालत है तो डोनाल्ड ट्रंप साहब को भी इसके बारे में कुछ सोचना चाहिए, लेकिन लगता तो है नहीं कि वो ऐसे कुछ करेंगे। क्यों? क्योंकि है ना वहाँ पे जो कोल माइंस होती है ना यूएसए में, तो उनसे मतलब वहाँ के जो वर्कर्स होते हैं इनको बहुत ज़्यादा पैसे मिलते हैं, मतलब इतने पैसे मिलते हैं कि बाकी लोगों से भी उनको वहाँ से मतलब बाकी जो वहाँ के वर्कर होंगे उनसे भी इसको ज़्यादा पैसे मिलते हैं जो कोल माइंस में काम करते हैं। तो इसी वजह से वो डोनाल्ड ट्रंप साहब ऐसे कारागिरों के मसीहा बन के आए और उन्होंने कह दिया कि मैं अब जो हमारी पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट है उसको पैकआउट करने वाला हूँ। तो ये एक बात हो गई थी। साथ ही साथ यूएसए जो है ना वो चाहता है कि जो हम रक्षा सामग्री जो सभी है वो चाहते, वो यूएसए चाहता है कि हम फ्रांस, रशिया या फिर इसराइल इनसे बजाय हम यूएसए से खरीदे। लेकिन हमारे हम, हमारा क्या कहना है कि फ्रांस, रशिया, इसराइल ये जो है ना वो बेसिकली हमारे साथ जॉइंट पार्टनरशिप करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि ब्राह्मोस पे हम हम और रशिया साथ आ गए हैं, बराक पे इंडिया और इसराइल साथ आ गए हैं। तो इससे होता क्या है ना कि राफेल पे इंडिया और फ्रांस है, तो इससे होता क्या है ना कि हमारे हमें भी वो टेक्नोलॉजी मिलती है। दैट इज़ वो ये जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करने को बाकी देश तो मतलब हमें सहायता करते हैं, लेकिन यूएसए का ये यूएसए इसके बारे में हमें साथ मतलब मदद नहीं करने वाला। तो इसी वजह से मतलब ये जो है हम रक्षा सामग्री जो है वो यूएसए से फिर भी एक कंपेरेटिव मात्रा में कम खरीदते हैं। और साथ ही साथ जॉब जॉब क्रिएशन करना है तो इन्वेस्टमेंट जो है वो बहुत ही अच्छा एक मार्ग है। तो इसी वजह से आप जानते हैं कि हमारे मोदी सर जहाँ पे भी जाते हैं वहाँ पे एक जो कोई कंपनीज होती है उनके साथ एक कोई ना कोई मीटिंग जो थे होती है वो मतलब लगभग हमेशा ही वो कंडक्ट करते हैं। और जो है बाकी फैक्ट्स वो भी हम देख लेते हैं। देखिए और क्या है कि यूएसए और इंडिया जो है हमने कहा, कहा कि एक मेजर डिफेंस पार्टनर है, लेकिन क्या है ना मतलब इसका मेजर डिफेंस पार्टनर है इसका क्या अर्थ है कि यूएसए के पास जो कोई भी उनकी स्टेट ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी जो है, मतलब जो हायर एंड की टेक्नोलॉजी और वो बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज मतलब ज़्यादा अच्छी है, जो अभी के लिए सिर्फ नाटो जो है देश उन्हीं को आ, मतलब उन्हीं को बेचते। अभी ये हम मेजर डिफेंस पार्टनर होने की वजह से अगर इंडिया चाहता है तो ये खरीद सकते हैं, ठीक है, ये इसका मतलब है मेजर डिफेंस पार्टनर होना। लेकिन फिर भी ऐसा होने के बाद भी जॉइंट पार्टनरशिप ना होने की वजह से, जैसे कि अभी हमने कहा कि यूएसए और इंडिया के बीच में रक्षा की सामग्री जो है इसमें कुछ ज़्यादा इतने मतलब रिलेशन अच्छे नहीं हो रहा है। साथ ही साथ जो चाइना है, चाइना के मुद्दे पे आ, हमारा और रिसेंटली अभी जो इनकी मीटिंग हुई थी मोदी और ट्रंप सब की, तो वहाँ पे साउथ चाइना सी के बारे में एक छोटा सा जिक्र हुआ था कि वो कैसे हुआ था कि फ्रीडम ऑफ नेविगेशन जो है वो साउथ चाइना सी या फिर बाकी जो रीजन है वहाँ पे होना चाहिए। और साथ ही साथ जो ओबीओआर है इसके बारे में भी कुछ मतलब एक डाउट जो था वो कह दिया गया था कि रीजनल डेवलपमेंट होनी चाहिए, ये बात तो अच्छी है, लेकिन क्या है ना कि ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए जो कोई भी रीजनल जो डेवलपमेंट है ना वो ऐसी कोई बात होनी चाहिए, होनी नहीं चाहिए कि देखिए कि श्रीलंका में जैसा हुआ था ना कि श्रीलंका में चाइना ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर ली, लेकिन बाकी आ, उसकी जो बनाने की जो खर्चा था तो इस वजह से श्रीलंका जो है ना वो डेट ट्रैप में फंस गया है। तो इसी वजह से ऐसी जो बातें हैं ना कि ऐसी चाइना जो है वो छोटे छोटे देशों को ऐसे ही मतलब फंसाता है, ऐसे ही सामने आ रहा है, जैसे कि श्रीलंका के साथ हो गया, अभी पाकिस्तान के साथ भी कुछ सीपेक की वजह से निगेटिव कमेंट जो है वो चाइना के खिलाफ आते रहते, मतलब जो वहाँ के लिबरल लोग हैं उनके उनके सामने उनकी वजह से। तो ऐसी कुछ बातें हैं जिन पे हमें मतलब यूएसए के साथ मिलकर कुछ जो है अच्छे रिलेशन जो है वो बनाना चाहिए। तो ये कुछ बातें थे। और साथ ही साथ यूएनएससी के बारे में, यूएनएससी मतलब अभी जो था यहाँ पे अभी क्लाइमेट चेंज के बारे में, एच वन बी वीज़ा के बारे में, साथ ही साथ हमारा यूएनएससी के बारे में कोई भी मेंशन नहीं हुआ था। तो ये इसके मतलब आने वाले सब्सिक्वेंट मीटिंग में रिसेंटली अभी बाद में थोड़ी दिनों में फिर से मोदी सर और ट्रंप सर की भेंट होने वाली है, तो यहाँ पे इनको कुछ ना कुछ जो है वो करना चाहिए। और एक अच्छी बात थी कि जो जैसे कि हमारे पीएम की एक है मतलब ये जो पूरी फैमिली के साथ एक जो कोई सामने वाले होते हैं उनके एक उनके साथ एक अच्छी रिलेशन बनाना चाहते, एक बनाते हैं तो एक अच्छी बात होती है। तो इसी दौर में इवांका ट्रंप जो है, जो ट्रंप सर की बेटी, इनको मोदी सर ने इन्वाइट किया है फॉर ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट, ठीक है। तो ये इसके लिए मोदी सर ने इनको इनवाइट किया है। देखिए बात क्या है ना कि ऐसी कोई बात है नहीं कि ये मतलब इवांका ट्रंप है, उनकी बेटी है, लेकिन फिर भी उनको है ना यहाँ पे मतलब पॉलिटिकली भी वो वहाँ पे ज़्यादा एक्टिव है। तो ये कुछ बातें थी जो मैंने रिसेंटली जो कोई एडिटोरियल्स आए थे उनसे सभी कलेक्ट कर ली थी। तो अभी एक समरी देख लेते हैं। India and US are continue to extend their friendship friendly relationship. It was very important to see that how Trump administration will tie its interest with India and it will see the positive strategic, diplomatic and all other sector cooperation in future. Both the countries are well known that they need each other, hence relationship will definitely facilitate in coming future with the optimistic solution for the unaddressed issues. तो देखिए क्या है ना कि सबसे पहली बात क्या है कि हमें जो हमारा कोई भी अगर क्वेश्चन आता है तो इस पर एक ऑप्टिमिस्टिक व्यू ही आ, मतलब उसमें ही कंक्लूजन को जो है एंड करना है, ठीक है। तो इसी हम भी इसी मोड पे एंड करते हैं कि भले जो डोनाल्ड ट्रंप साहब है वो बाकी किसी भी विषय में उनकी जो नीतियाँ है वो बराक ओबामा सर से निगेटिव जा रही है, लेकिन फिर भी हम ऐसा कंसिडर करते हैं कि इंडिया के बारे में ये जो उनकी सभी जो नीतियाँ है वो हमारे लिए पॉजिटिव रहेंगी, ठीक है। तो I hope ये जो जो हमने यूएसए और इंडिया के बीच का रिलेशन के बारे में जो कोई एक अभी लेक्चर लिया वो I hope आपको अच्छा लगा हो। बताइए कैसे है, और कोई अगर कोई भी इंप्रूवमेंट आप चाहते हैं तो वो भी हमें बताइए, ओके जी। मैंने पीडीएफ के बारे में एक रिसेंट कल के वीडियो में बता दिया है, अभी के लिए मुझे पॉसिबल नहीं है क्योंकि मैं, मैं जैसे कि मैंने कहा मैं इकलौता इस पर काम कर रहा हूँ, सो वो प्लीज़ उसके मतलब ये एक बात समझ लीजिए। Thank you so much and have a happy wonderful day ahead, keep studying and all the very very best.